अस्सलाम वालेकुम उर्दू ज़बान की तीसरी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर सेवन पाठ का नाम है varjish। varjish varjish को हम हिंदी में कसरत भी कहते हैं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो आइए अब हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर वन, varjish इंसान व हैवान सब के लिए मुफीद है। varjish इंसान व हैवान सब के लिए मुफीद है। वो आज़ा की कुव्वत और जिस्म की सेहत को बरकरार रखती है। वो अज़ा की कुव्वत और जिस्म की सेहत को बरकरार रखती है। नंबर टू, जब आज़ा बेकार रहते हैं, जब अज़ा बेकार रहते हैं तो उनकी कुव्वत रोज़ बरोज़ ज़ायल होने लगती है। तो उनकी कुव्वत रोज़ बरोज़ ज़ायल होने लगती है। इसी तरह एक किस्म की मेहनत करते करते उकता जाता है। इसी तरह इसी तरह एक किस्म की मेहनत करते करते उकता जाता है। तबीयत सुस्त और कुंद हो जाती है। तबीयत सुस्त और कुंद हो जाती है, मगर varjish करने से आज़ा की कुव्वत बहाल रहती है। मगर varjish करने से आज़ा की कुव्वत बहाल रहती है और बुझी तबीयत में ताज़गी आती है और बुझी तबीयत में ताज़गी आती है। नंबर थ्री, ताज़ा और साफ़ हवा में varjish करने से हाज़मे की कुव्वत बढ़ती है। ताज़ा ताज़ा और साफ़ हवा में varjish करने से हाज़मे की कुव्वत बढ़ती है। ताज़ा हवा, ताज़ा और साफ़ हवा में varjish करने से हाज़मे की कुव्वत बढ़ती है। हाज़मे की दुरुस्ती से तमाम जिस्म चुस्त व क़वी रहता है। हाज़मे की दुरुस्ती से तमाम जिस्म चुस्त व क़वी रहता है। जिन लोगों को जिस्मानी मुशक्क़त या varjish की आदत नहीं। जिन लोगों को जिस्मानी मुशक्क़त या varjish की आदत नहीं, उनको अक्सर भूख कम लगती है। उनको अक्सर भूख कम लगती है, इसीलिए ज़ईफ़ व नातवां रहते हैं। इसीलिए ज़ईफ़ व नातवां रहते हैं। नंबर फोर, जो आदमी नफीस ग़िज़ाएँ खाते हैं, जो आदमी नफीस ग़िज़ाएँ खाते हैं मगर जिस्मानी रियाज़त नहीं करते, मगर जिस्मानी रियाज़त नहीं करते, वो उन लोगों से कमज़ोर होते हैं। वो उन लोगों से कमज़ोर होते हैं जो सादा ग़िज़ा खाते हैं, जो सादा ग़िज़ा खाते हैं मगर ऐसी मुशक्क़त करते हैं, मगर ऐसी मुशक्क़त करते हैं जिसमें तमाम अज़ा तमाम अज़ा जिसमें तमाम अज़ा पर ज़ोर पड़ता है, जिसमें तमाम अज़ा पर ज़ोर पड़ता है। नंबर फाइव नंबर फाइव, काश्तकार और मज़दूर इसी सबब से ज़्यादा मज़बूत और ताकतवर होते हैं। काश्तकार और मज़दूर इसी सबब से ज़्यादा मज़बूत और ताकतवर होते हैं कि वो अपने पेशे की ज़रूरत से कुशादा मैदान के अंदर जिस्मानी मेहनत में मसरूफ़ रहते हैं। वो अपने पेशे की ज़रूरत से कुशादा मैदान के अंदर जिस्मानी मेहनत में मसरूफ़ रहते हैं। गर्ज सौ सौ दो गर्ज सौ दवा की एक दवा varjish है। गर्ज सौ दवा की एक दवा varjish है। दवा कोई varjish से बेहतर नहीं, दवा कोई varjish से बेहतर नहीं। ये नुस्खा है कम खर्च वाले नशे, ये नुस्खा है कम खर्च वाला नशे।